अगर आप C S C B L E भाई हैं तो आज की इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने ग्राहक बढ़ाने के बारे में बताऊंगा। ये फॉर्म मेरे पास आ गया है, अगर इस फॉर्म को आप बांटते हो तो आपके ग्राहक बढ़ जाएंगे। अब भाई ये ग्राहक बढ़ाने का फॉर्म कैसे है वो मैं आपको बताने वाला हूं। ये वीडियो मोस्टली उन लोगों को देखनी चाहिए जिनके CSC Centre या तो बंद होने की कगार पे हैं या CSC Centre चल नहीं रहे हैं, ग्राहक आना पसंद नहीं कर रहा है, ग्राहक आ नहीं रहा है, उन लोगों के लिए ये वीडियो रहने वाली है। इस फॉर्म से थोड़ी बहुत कमाई भी होगी और साथ ही साथ आपके रेगुलर ग्राहक बनेंगे और आपके पास एक ऐसा मौका मिलने वाला है जिससे लगातार आपसे ग्राहक जुड़ना शुरू हो जाएंगे, आपसे कनेक्ट होना शुरू हो जाएंगे और आपका CSC Centre के चलने के चांस शुरू हो जाएंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि जो सीएससी की सर्विस होती है वो मोस्टली किसानों को दी जाती है, गरीब लोगों को दी जाती है, गांव के लोगों को दी जाती है और इन्हीं सेंटर को चलाकर आप लोग अपना पेट भरते हो। लेकिन उसी बीच आपको एक बात बताना चाहूंगा कि आपको ये बात तो पता होगी कि किसानों का कर्ज माफ करने के लिए सरकार बहुत दिन से बोल रही है, लेकिन देखा गया है गांव में अभी भी किसानों को बैंकों की तरफ से और कोर्ट की तरफ से नोटिस दिए जा रहे हैं जिसमें बोला जा रहा है कि आप लोग अपने कर्ज को चुकाइए, जबकि सरकार कह चुकी है कि कर्ज माफ कर दिया गया है, एक लाख रुपए तक का कर्ज सरकार की तरफ से माफ कर दिया गया है, लेकिन लोगों को अभी भी नोटिस मिल रहे हैं और लोग अभी भी परेशान हैं। लेकिन इस समय ऐसे किसानों की आप मदद करके उन किसानों को अपने साथ जोड़ सकते हो तो अभी तो फिलहाल में पैसा कमाओगे, लेकिन उन्हें फ्यूचर के लिए भी अपने सेंटर पे लाने के लिए मजबूर कर दोगे। और ये काम अभी कोई भी नहीं कर रहा, इस काम को आप शुरू कर सकते हैं। तो अभी सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी की थी कि वैसे तो हमने किसानों के लोन माफ किए हैं, लेकिन बहुत सारे किसानों के लोन माफ नहीं हुए हैं, तो वो लोग इस फॉर्म को भरकर कलेक्ट्रेट ऑफिस में जाके जमा कर दें और इस फॉर्म को भरने के बाद जैसे ही इसमें सारे डॉक्यूमेंट वगैरह लगा के कलेक्ट्रेट ऑफिस में जाएंगे तो इसकी जांच की जाएगी, जांच की जाएगी और देखा जाएगा किसान का सच में लोन माफ नहीं हुआ है तो उस लोन को माफ कर दिया जाएगा। और इस चीज की पूरी ट्रैकिंग ऑनलाइन कर सकते हैं। इस फॉर्म को जब जमा करने जाओगे तो आपको एक रिसिप्ट मिलेगी, आपके कस्टमर को रिसिप्ट मिलेगी और उस रिसिप्ट पर कंप्लेन नंबर होगा, उससे चेक कर सकते हैं कि आपकी कंप्लेन पर क्या कार्रवाई हुई है। तो इस फॉर्म को आप कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, इसे कैसे आपको गांव में लोगों को देना है, उसके बारे में पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। तो सबसे पहले बात आती है इस फॉर्म को डाउनलोड करने की। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। अब भाई जैसे ही आप फॉर्म को डाउनलोड कर लोगे तो आपको क्या करना है, इसके प्रिंट आउट निकालने हैं। ये दो पेज का फॉर्म है, इसके प्रिंट आउट निकालने हैं बहुत सारे। आपको पता होगा जो ए फोर साइज की सीट होती है प्रिंट आउट की, वो लगभग आती है ढाई सौ रुपए की और उसे पाँच सौ पेपर निकलते हैं। तो आपका ये पेपर एक रुपए का पड़ेगा, अगर एवरेज निकालें तो एक रुपए का पड़ेगा। तो एक रुपए के दो पेज हैं, तो आपको क्या करना है, पाँच सौ पेज निकालने हैं, यानी कि ढाई सौ फॉर्म आपको निकाल के रखने हैं। अब आप लोगों को क्या करना है, गांव में जाना है, गांव में लोगों के पास जाके आपको प्रधान से बोलना है कि सरकार की तरफ से ये फॉर्म दिए जा रहे हैं, सरकार लोन माफ़ कर रही है, जिनका लोन माफ़ नहीं हुआ है वो लोग ये फॉर्म ले सकते हैं। अब क्या करना है, गांव में पूरे में ढंडोरी पिटवा देनी है या आपको खुद गांव में जाके ये जानकारी देनी है कि आपको ये फॉर्म भरना है और कलेक्ट्रेट ऑफिस में आपको जमा करना है। तो आपको उन लोगों के पास जाना है और अपने सेंटर का भी साथ ही साथ आपको प्रचार करना है कि हमारा सेंटर यहाँ पे है और लोगों के पास जाके आपको ये फॉर्म वितरित करनी है। ये फॉर्म आपको कितने रुपए का देना है, ये फॉर्म आपको देना है दस रुपए का। दस रुपए का आप फॉर्म दीजिए लोगों को और उनको गाइड करिए कि देखो इसमें ये डिटेल भरनी है, ये ऐसे सबमिट करना है और कलेक्ट्रेट ऑफिस में जाके जमा करना है। तो पहली चीज़ तो आप गांव वालों को फॉर्म बांट दीजिए, दस रुपये पर फॉर्म के हिसाब से आप कमा सकते हैं और उन्हें अपने साथ जोड़ भी सकते हैं। दूसरी चीज़ आप लोग क्या कर सकते हैं, किसानों को बोल सकते हैं कि आप इन फॉर्म को भरिए, इनके साथ डॉक्यूमेंट लगाइए और इन्हें हमारे पास सबमिट कर दीजिए, हम इन्हें कलेक्ट्रेट ऑफिस जाके दे आएंगे। तो आपके पास सभी फॉर्म जैसे ही इकट्ठे हो जाएं, जैसे पचास फॉर्म, साठ फॉर्म या बीस तीस फॉर्म, लोगों से सौ रुपये पर फॉर्म के हिसाब से ले लीजिए। सौ रुपये पर फॉर्म के हिसाब से लेके आप सभी को इकट्ठा करिए, डॉक्यूमेंट प्रॉपर लगवाइए और उसके बाद कलेक्टर ऑफिस में हेल्प डेस्क पे जाके इन सभी फॉर्म को जाके सबमिट कराइए। लेकिन यहाँ पे ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस फॉर्म को भरना कैसे है, क्योंकि इस फॉर्म में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हर किसी को इतनी आसानी से समझ में नहीं आएंगी। तो इसका भी मैंने सॉल्यूशन निकाल दिया है, इस फॉर्म को कैसे भरना है इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना दी है। तो आपको वो वीडियो देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा और उस लिंक पर क्लिक करोगे तो उसमें कंप्लीट मैंने बताया है कि इस फॉर्म को आपको किस तरीके से भरना है। अब भाई बात करते हैं कमाई की। तो पहली चीज, आप ये फॉर्म भरोगे, ये फॉर्म आपको पड़ रहा है सिर्फ और सिर्फ एक रुपए का। अब एक रुपए का फॉर्म आप गांव वालों को बांट रहे हो और गांव वाले लेके आपको सबमिट कराने के लिए आ रहे हो, तो पहले तो आप इस फॉर्म को दे के आओ उनको, तो उनसे दस दस रुपए लो। तो आपने अगर एक दिन में सौ फॉर्म भी बांट दिए तो आपकी एक हज़ार रुपए की कमाई पहले दिन हो जाएगी। दूसरा, आप गाँव में जब फॉर्म बांट के आओ तो उनको बताओ कि इस तरीके से इस फॉर्म को भरना है और हमारे सेंटर पर आपके आप जमा करा सकते हो, कलेक्ट्रेट ऑफिस में भी जाके आप जमा करा सकते हो। तो लोग जैसे ही आपके सेंटर पे आएंगे तो आप उनसे सौ रुपये चार्ज कर सकते हैं, उनसे बोल सकते हैं कि हम आपके फॉर्म को लेके कलेक्टर ऑफिस जाएंगे, वहाँ सबमिट करेंगे और वहाँ पे बात करेंगे आपके लोन के बारे में और आपका कंप्लेन नंबर भी लेके आएंगे। तो ये सभी काम हम लोग करेंगे। तो इसके बदले सौ रुपये हम आपसे चार्ज कर रहे हैं, पेट्रोल भी खर्च करेंगे, तो सौ रुपये आप ले सकते हैं। अगर सौ फॉर्म में से पचास लोग भी आपके पास आ गए ये फॉर्म देने के लिए भरने के बाद, तो आप सौ सौ रुपये पर व्यक्ति से ले रहे हो, तो आपकी सीधी सीधी जो कमाई होगी वो सीधी सीधी कमाई पाँच हजार रुपये की हो जाएगी। और दूसरी चीज़, पाँच हज़ार रुपये की तो आपकी कमाई होगी होगी, लेकिन जो आपके सेंटर पे एक बार आएगा वो इन फ्यूचर आप लोगों के पास आता रहेगा और फ्यूचर के लिए भी आपसे जुड़ जाएगा।
आपसे लोन की जानकारी लेने के लिए आएगा कि सर हमारे उस स्टेटस का क्या हुआ, उस चीज़ का क्या हुआ, तो आपके उनके साथ तालमेल बन जाएंगे। तो इधर उधर के जितने भी लोग होंगे ये खबर हवा की तरह फैलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि लोन हर किसान पर सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार का है, अस्सी हज़ार सत्तर हज़ार के लिए छोटा सा अमाउंट आपको देने के लिए भी तैयार हो जाएंगे, आपसे जुड़ने के लिए भी तैयार हो जाएंगे, इन फ्यूचर आपसे काम कराने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। और जैसा कि आपको पता होगा कि चौदहवीं किस्त आने वाली है पीएम किसान सम्मान निधि योजना की, तो अगर आप लोग ये काम में, ये काम करते हो तो वो सभी किसान आपके पास ही पीएम किसान सम्मान निधि योजना के पैसे निकलवाने के लिए भी आएंगे और सारे काम भी करवाने के लिए आएंगे। तो आप इस काम को शुरू कर सकते हैं। और आपको ये जानकारी कैसी लगी वो कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए, जिससे इन फ्यूचर ऐसी वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिल सके। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।